हेलो दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। और हम आज आपको बताने जा रहे हैं कुक्कुटाण्डत्वक भस्म का यूज कैसे करना है बालों के लिए। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि कुक्कुटाण्डत्वक भस्म कैसे बनाया जाए। यदि आप नहीं बना सकते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा जहां से आप परचेज कर सकते हैं। बालों के रीग्रोथ में सबसे ज़्यादा जो योगदान होता है मेरे समझ से वो होता है डाइट का, क्योंकि अगर डाइट आपका सही नहीं होगा तो बाल आप कुछ भी कर लो नहीं आएगा। इसलिए बालों में डाइट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है बालों के इलाज के लिए। और सबसे ज़्यादा जो डाइट में ज़रूरी होती है वो होती है कैल्शियम और आयरन। इसीलिए मैं आपको ये भस्म जो है खाने को बोल रहा हूँ, जिससे आपका जो बालों का रीग्रोथ है वो फिर से होगा और बालों की जो भी समस्या है, चाहे वो बाल पतला हो रहा है, चाहे बाल गिर रहा है, कितना भी तेज़ी से बाल गिर रहा है, सारी की सारी समस्याओं को 15 दिन में ख़त्म करेगा। ये जो कुक्कुटाण्डत्वक भस्म है इसमें कैल्शियम और आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में है और ये हमारे हड्डी को, हमारे बोन को इतना स्ट्रॉन्ग करेगा कि, और जो बता दें हम आपको, जो बोन होता है आयुर्वेद में उसका मल बताया गया है बाल को और नाखून को। तो यदि हमारा बाल सही होना है तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हमारा हड्डी सही हो, और हड्डी को सही करने के लिए हमको चाहिए कैल्शियम भरपूर मात्रा में और आयरन। तो इसी को पूरा करने के लिए हम लेंगे कुक्कुटाण्डत्वक भस्म। और इसको किसके साथ लेना है मैं अभी बताता हूँ। इसको आपको 1 चम्मच आंवले के चूर्ण में, आंवला का जो पाउडर होता है उसके 1 चम्मच आंवले के पाउडर में 3 चुटकी आपको लेना है कुक्कुटाण्डत्वक भस्म और हल्का गुनगुने पानी के साथ आपको इसको खाना है। और इसको आपको 2 टाइम लेना है। एक तो लीजिए रात में खाना खाने के बाद, सब कुछ खाना खा ले उसके बाद आपको इसको लेना है 3 चुटकी, और सुबह में इसी तरह से लेना है गुनगुने पानी के साथ। यदि आप दोनों टाइम इसको लेते हैं तो यकीन मानिए 15 दिन में जो है आपकी बालों की समस्या गिरने की वो ख़त्म हो जाएगी। और 3 महीना जैसे ही इसको आप कंज्यूम कीजिएगा आपकी हेयर रीग्रोथ होने लगेगी और बहुत अच्छा हेयर आएगा। Thank you for watching.